Hey guys, Professor Nidhi Trivedi here and today we are going to solve the example of turbulent flow जो थोड़ा ज्यादा important है तो अच्छे से देखना है, तो start करते बजो बट इससे पहले अगर आपने मेरा last वीडियो ना देखा हो What is the shear velocity और उसके जो दो तरह के formula जो turbulent flow के example में use होते है तो जरूर से जाके देखना है और सकी link मैंने description में दी है और साथ में मैं जो भी sum कर रहे हूँ वो अभी फिलाल आपकी screen पे चल रहा है तो please उसको अच्छे से देखे, वीडियो को post कर ले, क्या दिया गया है, क्या find करना है तो थोड़ा ध्यान से देख लीजे, चलो start करते है जैसा कि आपने देखा, यहाँ एक smooth pipe दी गई है, जिसका डाया है 15 cm ध्यान से देखे, यह cm है, नाकी mm, यानि यह cm है, सो हमने 100 से divide करना है सो हो जाएगा 0.15 meter, discharge है 0.05 meter cube per second kinematic viscosity है, 0.001 stock और हमें पता है कि एक stock equal to होता है 10 raise to minus 4 meter square per second यानि इसको multiply करें 0.001, 10 raise to minus 4 meter square per second तीन value दी गई है, और तीन हमें find करनी है, कौन से ध्यान से देखे, पहला है friction factor f तो थोड़ा देख लें कि friction factor कैसे मिलता है, तो friction factor के लिए हम पहले find करते है रेनोल नमबर, रेनोल नमबर से रेंज भी पता चलती है, और कौन सा flow है, वेदर इट लेमिनार और टर्बूलेंट वह भी पता चलता है साथ में अगर turbulent है, तो उसमें smooth pipe के लिए कौन सी तीन range है, उसका कौन सा friction factor हमें यूज करना है, वह भी पता चलता है और अगर आपको अच्छे से समझना है कि कौन सा friction factor कब यूज करना है, तो उसके लिए आपको देखना है what is a friction factor for turbulent flow and laminar flow in smooth pipe and rough pipe, जिसकी link मेरे description में दी है, तो check कर लीजे बचो, क्योंकि हर एक सम्मी यूज होता है तो वहां से हमें मिल जाएगा friction factor by formula, फिर हमें find करना है maximum velocity which is u max, अगर ये कहां से मिलेगा, तो हमने एक derivation किया है, velocity distribution in turbulent flow in terms of mean velocity or you can say u average or average velocity, और वहां हमने कुछ ऐसा derived किया है, u max minus u bar upon u star equal to 3.75, जिसकी link भी मैंने description में दी है, और अभी हमने find करना है, wall shear stress which is tau 0, अगर आपको जानना है, जैसे कि मैंने पहले ही बोला, कि आपको देखना है what is a shear velocity, जहां मैंने बोला है, कि दो तरह के shear velocity के formula है, और वहां हम प्लें किया है, कि shear stress जब find करना होगा, wall shear stress, तब यही formula किस तरह से use होगा, तो वह भी देखना है, उसकी link भी मैंने description में दी है, तभी थोड़ा rough work कर लेते, तो इसका थो हमें पता चल गा है, यह पहले हम करेंगे renal number, और उसकी range से हम find करेंगे friction factor, चलो इसका हो गया, अभी चाहिए u star, उसमें चाहिए हमें u star, और u star shear velocity में हमें derive किया था, it is tau 0 upon rho, और वहां से हमें मिल सकता है, यह तिसरा atom, wall shear stress, बट यहां u star भी नहीं है, और tau 0 भी नहीं है, तो ऐसा नहीं हो सकता, तो u star का वहां हमने दूसरा formula भी derive किया था, which is u average into f by 8, into f by 8, समझ में आ रहा है तो यहां हम करेंगे u star find, और रख देंगे, rho हमारे पास है, और tau 0 हमें यहां से मिल जाएगा, यानि हिस्तम में u star की दोनों formula जो मैंने बोले है, वो दोनों यहां use होने वाले, तो चलो start करते बचो, यहां हमें दी गाया है, u average पहले हमने find करना, which is q by a, यानि q by pi by 4 d square, q हमे दिया गाया, which is 0.05, 5 by 4, diameter हमारे पास है, उसका square कर दीजी, और जो भी होगा, क्योंकि यह velocity है, यानि meter per second, दूसरा हमने find करना है, renal number, यानि renal number equal to होता है, vd by new, यहां हमने u average लिया है, और you can write also u average, पर हम नहीं यहां, u bar से denote किया, कोई issue नहीं है, यानि u average into d by new, u average अभी हम किया, diameter दिया गया है, new b हमारे पास है, जो value मिली, यहां रख दीजे, और याद रखे, एक dimensionless number है, यानि यह greater than 4000 है, यानि यह तो clear है, यह एक turbulent flow है, और turbulent flow में भी यह कौन सी pipe है, एक smooth pipe है, और smooth pipe में भी इसकी जो range है, यह जो range है, वो कहां तक आती है, तो यह range के बीच में आ friction factor होगा, यह, f equal to 0.0032 plus 0.021 upon renal number whole to the power 0.237, तो इसमें रख दीजे, जो renal number की value हमें मिली है, यह, तो हमें friction factor, यानि हमारा पहला answer मिल चुका है, जो हमें find करना था, यानि friction factor हमें मिल चुका है, 0.0094, और यह होगा dimensionless, देख लीजे, अच्छे से, चलो दूसरा find करते है, अ यानि u star equal to u average into f by 8, u star यानि u average तो हमने पहले ही find किया, 2.83, f अभी हमने find किया, 0.0094 divided by 8, इसको अच्छे से solve करें और ध्यान से करें, यानि हमें मिलेगा u star, विच इस एक, जो एक velocity है, shear velocity है, और इसका dimension कैसे derive है, किया है, तो आपको देखना है, what is shear velocity वाला concept, तो जाके please दे second, फिर हमने find करना है, wall shear stress equal to, यानि u star equal to होता है, tau 0 upon rho, wall shear stress है हमारा tau 0, u star फिलाल हमने पहले ही find किया, 0.097, tau 0, और यह है water, यानि water की density होती है, thousand kilogram per meter cube, समझ में आ रहा है, अभी अच्छे से करना है, और tau 0 पहले क्या कर देंगे, आप दोनों side क्या कर देंगे, square कर देंगे, square कर देंगे, यानि ये root निकल जाएगा, और फिल्टाव 0 को subject बनाना है, और उससे आपको मिलेगा 9.42 newton per meter square, newton per meter square, यानि हमारा तीसरा atom जो में find करना था, wall shear stress, वो हमें मिल चुका है, और unit पे खास बचो ध्यान दे, क्योंकि जो भी paper check कर रहा है, उसका ध्यान आपके unit प हो, in terms of mean velocity, अगर आपको देखना है, कि ये formula कैसे आया है, तो उसकी link description में है, जो formula है, u max minus u bar, और you can say u average upon u star equal to 3.75, u max हमने find करना है, u average हमने पहले ही find किया, which is 2.83, u star हमने आगी find किया, which is shear velocity, और 3.75, u max को बनाईए subject, यानि ये हो जाएगा cross multiplication, यानि 3.75 into 0.097, और ये इस तर्ट चला जाए तो हो जाएगा plus 2.83, इसको ध्यान से करें, ये है multiplication, ये है plus, अच्छे से solve करेंगे, तो maximum velocity आपको मिल जाएगी, which is 3.19 meter per second, तो please बचो, I hope आपको अच्छे से समझ में आया है, जो मै मैंने इसलिए recommend किये कि वो जो value है, उसमें जो भी हमने derive किया है, वो हर एक sum में use होता है, तो please एक बार अच्छे से देखी लेजिए, क्योंकि हमने mark नहीं गवाने, sum से हमें सीधे mark मिलते है, तो please वो जाके देख लीजिए, वीडियो को like करे, share करे and subscribe करना ना भूले